Hello kids, how are you all? I am Shaily Sharma, your teacher and your best friend. Do you know that I am going to tell you which story today? बच्चों, आज की कहानी का नाम है चींटी और टिड्डी। बच्चों, क्या आप जानते हो कि चींटी बहुत ही मेहनती होती है? वह अपने वज़न से 20 गुना ज़्यादा तक वज़न उठा सकती है। तो ये कहानी है एक मेहनती चींटी और एक लापरवाह टिड्डी की। एक समय की बात है, एक बहुत ही सुंदर बगीचा था जिसमें तरह तरह के पेड़ पौधे और फूल लगे थे। बसंत ऋतु का बड़ा ही सुहावना मौसम था। एक टिड्डी बड़ी ही खुशी से नाच रहा था, गा रहा था और अपना दिन बड़ी ही खुशी से बिता रहा था। तभी अचानक उसे रास्ते में एक चींटी दिखाई दी। तो बच्चों, ये तो आप जानते ही हो कि चींटी कितनी मेहनती होती है। वह चींटी अपनी मेहनत से और अपनी कोशिश से एक बड़ा सा कॉर्न यानी मक्के का दाना अपने घर ले जा रही थी। तो टिड्डी ने चींटी से कहा कि तुम यहाँ मेरे पास आकर क्यों नहीं बैठती? क्यों ना अपन दोनों अच्छी अच्छी बातें करें। परंतु चींटी बहुत ही बुद्धिमान थी। उसने अपना समय बर्बाद नहीं किया, बल्कि उसने टिड्डी से कहा कि मैं बारिश के मौसम के लिए खाना इकट्ठा कर रही हूँ। और फिर चींटी ने टिड्डी को भी ऐसा करने के लिए कहा। उसने कहा कि अगर तुम अभी काम नहीं करोगे तो बारिश के मौसम में अपने परिवार को क्या खिलाओगे और उन्हें कहाँ रखोगे? तो टिड्डी ने कहा कि अभी तो मेरे पास बहुत सा खाना है, मुझे अभी से बारिश की चिंता नहीं करनी। परंतु चींटी बहुत बुद्धिमान थी। उसने टिड्डी की बात पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, बल्कि वह तो बारिश के लिए खाना इकट्ठा करती ही गई। और कुछ ही दिनों बाद अचानक से बारिश होने लगी और इस बार बारिश का मौसम पहले के मुकाबले थोड़ा जल्दी ही आ गया। और अब बेचारे टिड्डी के पास ना खाने के लिए कुछ था और ना ही रहने के लिए कोई जगह बची थी। अब बेचारा टिड्डी परेशान होकर चींटी के घर मदद मांगने के लिए गया। तो चींटी ने कहा कि देखो भाई, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि बारिश शुरू होने से पहले तुम अपने रहने और खाने का इंतज़ाम कर लो, परंतु तुमने मेरी बात नहीं मानी।
लेकिन चींटी बहुत दयालु भी थी। उसने टिड्डी को खाने के लिए खाना दिया और रहने के लिए जगह भी दी। और फिर आखिर में टिड्डी ने चींटी को धन्यवाद दिया। तो बच्चों, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हमें समय रहते ही अपने सारे काम कर लेना चाहिए। अगर हम समय पे अपने काम पूरे नहीं करेंगे तो बाद में हमें परेशानियां होंगी, जैसे कि इस टिड्डी को हुई।
So kids, how did you like the story today? Tell me by comments and tell your friends about this story also. Okay, bye bye. Take care.